Excelsior News में आप सभी का स्वागत है। मैं रितेश गुप्ता। दर्शकों, जैसे कि हम सब जानते हैं कि टेंथ के रिजल्ट जो हैं वो डिक्लेयर हो गए हैं और इस बार जो है Jammu के बच्चे जो हैं वो काफ़ी शानदार जो है उन्होंने प्रदर्शन किया है। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि इस वक्त मैं खड़ा हूं जानीपुर में एक फैमिली के साथ जिनके बेटे ने जो है 98% Marks जो है वो हासिल किए हैं और अपनी फैमिली को प्राउड महसूस करवाया। ये विद्यार्थी जो है दिव्यांश तलगोत्रा है, 98% Marks इन्होंने हासिल किए हैं। और सेलिब्रेशन की बात करें तो सेलिब्रेशन जो है कल से चल रही है और अभी तक जो है ये जारी है और आने वाले दिनों में भी ये सेलिब्रेशन जो है वो जारी रहेगी। चलिए अब आपकी मुलाकात करवाते हैं दिव्यांश से। दिव्यांश, आपका रिजल्ट आउट हो गया है, बहुत अच्छे Marks आपने हासिल किए हैं, कैसा लग रहा है?
सर बहुत अच्छा लग रहा है कि रिज़ल्ट आ गया। बहुत देर से वेट कर रहे थे कि रिज़ल्ट आएगा, लेकिन इस बार कुछ थोड़ा लेट हुआ है, इतना रिज़ल्ट इतनी जल्दी नहीं आया, थोड़ा सा टाइम लगा।
चलिए लेट हुआ है लेकिन आपके Marks जो हैं वो अच्छे आए हैं।
हाँ अच्छे आ गए, वो अच्छे आ गए।
तो कितनी मेहनत आपने की?
अच्छे से मेहनत की थी स्कूल वालों ने करवाई, टीचर्स ने, उन्होंने अच्छे से गाइड किया, समझाया, पढ़ाया और फिर अचीव किया। स्कूल
तो क्या ट्यूशन की आवश्यकता रहती है या स्कूल में जो है हम जो पढ़ाई करते हैं वो सफिशिएंट होती है?
सर वो डिपेंड करता है कि स्टूडेंट के हिसाब से, अगर स्टूडेंट अच्छे से पढ़ सकता है, घर पे पढ़ सकता है तो वो, या फिर स्कूल में पढ़ सकता है अच्छे से तो वो उसको फिर ज़रूरत नहीं है वैसे ट्यूशन की।
जी। मैं आपकी बात करना चाहूँगा, तो आप किस तरह से जो है अपनी स्टडीज़ को टाइम देते थे?
मैं घर पे ही सेल्फ स्टडी करता था, थोड़ा स्कूल में जाकर कभी अच्छे से पढ़ता था, टीचर्स अच्छे से समझाते थे, उनसे हर एक जो भी डाउट आता था पढ़ाई में वो सब टीचर से क्लियर करते थे। घर पर आकर अगर कोई रह जाता डाउट तो फिर दीदी से क्लियर करते हैं, हैं तो अच्छे से डाउट क्लियर करते हैं, समझ के पढ़ते हैं, फिर ऐसे पढ़ते।
तो घर में आपको दीदी पढ़ाते हैं, तो दीदी का नाम क्या है?
यस यस सर. Tanvi Talgotra.
तो दीदी से आप पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं दीदी से?
हर सब्जेक्ट पढ़ लेते हैं, इंग्लिश, हिंदी, यहाँ जो भी सब्जेक्ट हैं सभी सब्जेक्ट्स में कहीं पर भी कोई डाउट आता है वो समझा देते हैं, वो क्लियर हो जाता है फिर।
डाउट, हर डाउट जो है वो क्लियर हो जाता है।
हर डाउट
अब मैं ये जानना चाहता हूँ, दसवीं का लेवल तो आपने पढ़ा, इसे कहते हैं, वो पार कर लिया, अब आगे क्या करना चाहते हैं, कौन से सब्जेक्ट्स जो हैं अब आप चुनेंगे?
इलेवेंथ में मैंने चूज़ करना है साइंस, नॉन मेडिकल के सब्जेक्ट्स वो चूज़ करने हैं मैंने।
अब आपका लक्ष्य क्या है, एम क्या है, क्या बनना चाहते हो?
मैं इंजीनियरिंग करनी है, इंजीनियर, एक अच्छा इंजीनियर।
इंजीनियर बनना चाहते हो? क्यों इंजीनियर बनना चाहते हो? आज के टाइम में बहुत से ऑप्शन है, कुछ भी बन सकते हो, इंजीनियर ही क्यों बनना चाहते हो?
इंटरेस्ट है सर, इंटरेस्ट है, इंटरेस्ट है तो करना चाहता हूँ।
बिल्कुल, जिस चीज़ में इंटरेस्ट हो हमें वो करना चाहिए। हॉबीज़ की बात करें तो हॉबीज़ क्या है और किन किन चीज़ों में आपका इंटरेस्ट है?
सर अच्छे से खेलता हूँ, कभी खेलता हूँ थोड़ा सा, कभी कभी कुछ मूवीज़ भी देख लेता हूँ कभी कभी।
कभी कभी मूवीज़ भी देखते हैं, कभी कभी खेलते भी हैं।
कभी कभी
रेगुलर नहीं खेलते हैं? रेगुलर खेलना चाहिए।
रेगुलर ही खेलते हैं वैसे, रेगुलर खेलना चाहिए।
कौन सा खेल अच्छा लगता है आपको? कौन सी गेम खेलते हो?
क्रिकेट। क्रिकेट।
क्रिकेट खेलते हो। तो हॉकी में कोई इंटरेस्ट नहीं है? हमारी नेशनल गेम है।
नहीं इतना नहीं, नहीं इतना नहीं।
सिर्फ क्रिकेट में। चलिए अब मैं बात करता हूँ आपके फ्रेंड्स की बात करता हूँ कि फ्रेंड्स भी होंगे आपके संभवतः स्कूल में, तो उनके कितने Marks आए, क्या सभी पास आउट हैं?
यस सर, मैक्सिमम पास हैं, मैक्सिमम अच्छे से अच्छे उन्होंने अचीव किए हैं, अच्छे Marks उन्होंने भी अचीव किए हैं।
आपका बेस्ट फ्रेंड कौन है?
बहुत हैं स्कूल में, मयंक महाजन है, राघव है, ऐसे अयान, बहुत अच्छे फ्रेंड्स हैं।
तो जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं उन फ्रेंड्स में आपका नंबर कहाँ स्टैंड करता है? नंबर कितने आपसे आगे आए हैं या उनके ज़्यादा अच्छे आए हैं?
सर सबके अच्छे नंबर आए हैं, सबके अच्छे से परसेंटेज आई है, लेकिन अच्छे हैं, सबके नंबर अच्छे हैं।
तो सबसे ज़्यादा कौन है, आगे कौन निकल रहा है आपके ग्रुप में?
अभी तक तो देखा जाए तो क्लास में, पूरी क्लास में मैंने ही टॉप किया है, लेकिन बाकियों के भी बहुत अच्छे नंबर आए हैं, अच्छी बात।
बिल्कुल, बाकियों के भी अच्छे नंबर आए हैं, लेकिन टॉप जो है वो Divyansh ने किया है और आपकी मेहनत का ये रंग है कि आपने जो है इतने अच्छे Marks जो हैं वो सिक्योर किए हैं। तो पर्टिकुलर मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि जिस तरह से अब हमारी जीवन शैली आ रही है, इसमें कई बदलाव आ रहे हैं, तो क्या लगता है कि आपको कि जो आपका लक्ष्य है उसको अचीव करने के लिए हमें कितनी मेहनत और करनी पड़ेगी?
उसके लिए तो बहुत मेहनत चाहिए, अभी से करनी पड़ेगी, इलेवेंथ ट्वेल्थ, फिर उसके बाद और मेहनत करनी पड़ती है। जो एम है जो अचीव करने के लिए मेहनत करनी पड़ती है, फिर वो जाकर अचीव होता है।
चलिए, जो सफलता अभी आपको मिली है, जो सेलिब्रेशन जो है अभी भी जारी है, इसका श्रेय, इसका क्रेडिट आप किसको देना चाहते हैं?
जिन्होंने मेरे को पढ़ाया है, स्कूल के टीचर्स हो गए, जैसे स्कूल के टीचर्स हो गए, पेरेंट्स हो गए, या फिर दीदी हो गई जिन्होंने डाउट क्लियर किए, जिन्होंने भी सब अच्छे सबने पढ़ाया, तो टीचर्स, स्कूल के टीचर्स सबने अच्छे से सबको।
तो दीदी से मार मूर भी पड़ती थी?
नहीं ऐसा नहीं है, नहीं ऐसा नहीं है,
दीदी मारती नहीं थी, प्यार से।
प्यार से समझाते थे, क्लियरली अच्छे से समझाते थे, मारने वाला काम नहीं।
मारने वाला काम नहीं है, बिल्कुल मारना भी नहीं चाहिए। और अगर कोई डाउट है वो दीदी से क्लियर हो गया।
हम्म, यस सर।
और अब आप क्या मिज अपने जूनियर्स को टिप्स देना चाहते हैं कि कितना समय जो है पढ़ाई को देना चाहिए, कितना समय खेलकूद को देना चाहिए या खेलकूद नहीं करनी चाहिए, क्या कहना चाहते हैं?
मैं कहता हूँ कि दोनों के बीच में एक अच्छा बैलेंस बनाने बना रहना चाहिए। एक अच्छे से स्टडीज़ भी होनी चाहिए, बाकी चीज़ें भी करनी चाहिए, जैसे कि खेलना हो कूदना हो गया, हॉबीज़ जो हैं उनको भी करना चाहिए, कुछ नया सीखना भी चाहिए, ऐसी चीज़ें। दोनों में एक बैलेंस होना चाहिए एक अच्छा सा।
मोबाइल फ़ोन ये इस्तेमाल करते हैं?
Yes sir.
तो मोबाइल फ़ोन में काफ़ी सोशल मीडिया है, काफ़ी गैजेट्स में अगर हम कहें साइट्स हैं, एप्लीकेशंस हैं, क्या इससे डिसअट्रैक्ट नहीं होते थे?
नहीं, थो- इतना भी नहीं, इतना भी नहीं होते थे। पढ़ते भी थे साथ थोड़ा सा, जब फ्री टाइम पे थोड़ा बहुत मोबाइल भी चलाते थे थोड़ा सा।
क्या बच्चों को मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल करना चाहिए?
ज़्यादा नहीं, लेकिन थोड़ा बहुत तो करना चाहिए, कुछ हद तक, ज़्यादा नहीं तो थोड़ा बहुत तो चलाना चाहिए।
चलिए जी, हमें हर चीज़ जो है वो लिमिट में करनी चाहिए और पढ़ाई की तरफ जो है बिल्कुल फोकस करना चाहिए, क्योंकि पढ़ाई ही इस वक्त जो है हमारा लक्ष्य होना चाहिए। अगर हम पढ़ाई में आगे निकलेंगे तो निसंदेह जो हमारा फ्यूचर गोल है उसको अचीव करने में हमारी एकेडमिक्स जो है हमें मदद करेंगी। चलिए अब आपकी मुलाकात करवाते हैं दिव्यांश के ब्रदर से। आपका नाम क्या है?
सर मेरा नाम वानिश गोत्रा है।
तो कैसा महसूस हो रहा है कि आपके भाई ने इतने अच्छे Marks लिए हैं?
सर बहुत अच्छा फील हो रहा है।
तो आपके भी टेंथ में इतने ही अच्छे Marks थे या उनसे कम ना आए?
सर मेरे टेंथ में थोड़े कम थे, इसके ज़्यादा। मेरे थे eighty eighty nine point five percent थे, तो इसने थोड़े ज़्यादा लिए हैं उससे।
थोड़े नहीं, बहुत ज़्यादा लिए हैं, 98% लिए हैं। तो कुछ जलसी जुलसी तो नहीं हो रही है?
नो सर, जलसी वाली कोई बात नहीं।
खुशी हो रही है, जलसी हो रही है?
खुशी हो रही है।
तो ये बताइए कि आप लड़ाई लुड़ाई भी करते थे, मैंने सुना है।
सर लड़ाई होती रहती है।
लड़ाई करनी चाहिए छोटे भाई के साथ?
करनी तो चाहिए पर होती है।
छोटे भाई को समझाना चाहिए अगर कोई गलती करता है।
हाँ बिल्कुल समझाना चाहिए।
तो फिर आप लड़ाई क्यों करते हैं, समझाना चाहिए।
लड़ाई ऐसे ही प्यार के साथ ही करते हैं, सीरियस वाली थोड़ी।
तो अब आप क्या चाहते हैं आपका भाई क्या बने? जिस तरह से उसका एम है कि वो इंजीनियर बनना चाहता है, तो आपका क्या योगदान रहेगा उसके इंजीनियर बनाने में?
सर मैं यही कहना चाहूँगा कि अपने पैशन के प्रति उसको डेडिकेट रहना चाहिए ताकि वो अपना गोल अचीव कर सके। और जो इसको मतलब चा, चाहता है कि ये साइंस स्ट्रीम रखना चाहता है तो साइंस स्ट्रीम रखे ये, फिर इंजीनियर का आगे करे।
और साथ ही साथ में जो है उसको आप परेशान नहीं करेंगे, बाधा उत्पन्न नहीं करेंगे?
सर वो तो होता ही है।
<laughs> वो तो चलता ही रहेगा। फिलहाल ये Divyansh के ब्रदर, जिनको काफ़ी खुशी हो रही है कि उनके ब्रदर ने जो है इतने अच्छे Marks जो हैं वो हासिल किए हैं। कहते हैं हमारी सफलता के पीछे अनेकों हाथ होते हैं और उन्हीं में से एक हाथ है तन्वी जी का, जो दिव्यांश की सिस्टर हैं। तन्वी जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आपके भाई ने जो है काफ़ी अच्छे नंबर लिए हैं, क्या कहना चाहते हैं?
So we are really proud of him. बहुत अच्छे से इसने मेहनत की थी। इसकी सेल्फ टीचर या कोई भी गाइड जो सिर्फ वो एक गाइड कर सकता है, बट बच्चे की अपनी सेल्फ स्टडी होती है। सेल्फ इसकी स्टडी थी जिसमें इसने ऑनेस्टली मेहनत की है और ये बहुत अच्छे से, और स्टार्टिंग से ये हम अबव 95 ही रहा है स्टार्टिंग से इसकी परसेंटेज, और स्टार्टिंग से ये सेल्फ स्टडी करता रहा है, हार्ड वर्क करता रहा है, जिसका आज इसको गोल मिला है।
जैसे कि आप इसे रेगुलर पढ़ा रहे हैं, तो कोई आपको लगता था कि कोई पॉइंट ऐसा है जिसमें ये वीक है, इसमें जो है वर्कआउट करने की आवश्यकता है?
हाँ जी सर, इसकी हिंदी में थी थोड़ा वीक था हिंदी में, तो बट इसने इसमें उसमें भी ज़्यादा हार्डवर्क किया, जिस वो जो इसकी मिस्टेक्स आती थी या जो भी था, जो उस पर इसने हार्डवर्क किया, उसकी वजह से ये आज अपने गोल को अचीव कर पाया।
क्या लगता है इसकी सफलता का जो क्रेडिट है आपको मिलना चाहिए या Divyansh को मिलना चाहिए या स्कूल की टीचर्स को मिलना चाहिए, किसको मिलना चाहिए?
सर, स्कूल की टीचर्स यहाँ जो मैंने गाइड किया, ये सिर्फ हम गाइड कर सकते थे, बट इसका सेल्फ स्टडी थी जो इसकी वजह से इसको ये सारा जो भी अचीवमेंट है इसकी, इस, इसका खुद का ही है। हम हम तो सिर्फ गाइड कर सकते हैं, बट यही है जो जो भी इसको मिला है वो उसका खुद की ही मेहनत का फल है।
चलिए जी, अब हम बात करते हैं ग्रैंड पेरेंट्स से। कहते हैं कि ग्रैंड पेरेंट्स को जो है काफ़ी खुशी होती है। सर, अपना इंट्रोडक्शन दीजिए सबसे पहले।
मैं विनोद कुमार।
तो कैसा लगा कि Divyansh के इतने अच्छे Marks आए?
बहुत अच्छा लगा जी, हमें बहुत प्राउड है इस पर, बहुत मेहनती बच्चा है और अच्छा है, ये पढ़ने में भी ठीक है, पढ़ता है, मेहनत करता है, आगे भी करेगा।
बिल्कुल जी, आप क्या चाहते हैं ये बड़े होकर क्या बने?
हाँ जी। उनकी चॉइस है मैं इंजीनियर बनना है तो बने इंजीनियर, हमारी पूरी सपोर्ट है उसके साथ।
बिल्कुल, इंजीनियर बनना चाहता है तो फैमिली जो है फुल सपोर्ट कर रही है और फैमिली में जो इम्पोर्टेंट रोल रहता है वो रहता है मदर का। कैसा लग रहा है?
बहुत बहुत अच्छा लग रहा है हमें। इतना प्राउड फील कर रही हूँ ना अपने आप को कि जैसे पता नहीं क्या मिल गया मुझे। बहुत मेरे को तो ऐसे लग रहा है जैसे मेरे को पता नहीं कोई खजाना मिल गया आज। इतना अच्छा मतलब बच्चे ने प्राउड फील किया है हमें, बहुत खुशी है, बहुत ज़्यादा।
अब आप क्या चाहती हैं कि बारहवीं में भी इसी तरह के Marks आए?
हाँ और क्या, बारहवीं में भी आए और ये इंजीनियर बने, ये बोल रहा है मैंने बनना है तो ये बने, हमारा आशीर्वाद है इसके साथ।
माँ का आशीर्वाद हमेशा रहता है और माँ की जो डांट होती है उसमें भी आशीर्वाद छिपा होता है, तो डांट डूंट भी लगाते थे आप?
नहीं, ये सबसे छोटा है, लाडला है हमारा, ये बहुत लाडला है ये। ये इसने कभी डांट ही नहीं खाई हमसे, प्यार ही लिया हमसे बस।
खुद बड़ी मेहनत करता है।
बहुत मेहनत करता है, चौबीस घंटे पढ़ता है ये।
चलिए, बड़ी मदर के बाद अब मदर के पास आते हैं, तो कितनी खुशी आपको महसूस हुई?
सर बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है कि हमारे बच्चे ने इतने अच्छे Marks लिए हैं, तो मैं तो बड़ी खुशी से झूम उठी हूँ। बहुत अच्छे Marks लिए हैं।
तो कितनी कितनी मेहनत करता था ये?
दिन में ये पाँच छः घंटे पढ़ भी लेता था, कभी खेलता था, कभी पढ़ाई कर रहा है, कभी मोबाइल चला रहा है, तो मोबाइल में कभी सॉन्ग सुन रहा है, कभी अपना काम फ़ोन पे करता था। हम इसको डांटते थे कि फ़ोन चला रहा है, कहता नहीं मैं पढ़ाई कर रहा हूँ, उसमें देख रहा हूँ। तो अपनी दीदी के पास मैं तो धन्यवाद करती हूँ स्कूल के टीचर्स को जिन्होंने बहुत अच्छे से कोऑपरेट किया। तो जो इनके प्रिंसिपल एमडी सर हैं, बहुत अच्छे से क्लास में आके बच्चों से एक एक बच्चे से पूछते थे कि कोई आपको डाउट है तो वो मैं मेरे से मुझे बताओ, मैं आपको गाइड करता हूँ। तो बहुत अच्छे से मैं उनका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने बहुत अच्छे से मेहनत करवाई बच्चों को। हमारा तो है ही है, लेकिन उन्होंने भी बहुत मेहनत करवाई है।
बिल्कुल, सफलता के पीछे जो है एक व्यक्ति नहीं होता है, बल्कि अनेक व्यक्ति जो हैं वो हिडन होते हैं जिनका चर्चा भी नहीं हो पाती है। पेरेंट्स की बात करें, फादर की बात करें, मदर की बात करें, तो अब आपका बेटे का जो एम है वो है इंजीनियर बनना, तो उसमें आपका क्या योगदान रहेगा?
इंजीनियर बनना। हम तो कहते हैं कि अच्छे से पढ़े तो आगे भी ऐसे ही हमारा नाम रोशन करे, स्कूल का नाम रोशन करे। तो हम तो यही चाहते हैं कि बच्चा पढ़े तो बस यही मैं चाहना चाहती हूँ कि अपने स्कूल का और अपने पेरेंट्स का नाम रोशन करे।
बिल्कुल जी, स्कूल का नाम जो है रोशन कर दिया है। अब संभवतः स्कूल चेंज होगा तो आने वाले समय में जो है वो अपने दूसरे स्कूल का नाम भी रोशन करेगा और पेरेंट्स का नाम भी यूं ही रोशन करेगा। फिलहाल करण सिंह और मुझे यानी कि रितेश गुप्ता को दीजिए इजाज़त और आप देखते रहें Excelsior News.